प्रदेश में मानसून के आने और लौटने की सामान्य तिथियों में परिवर्तन आ गया है। जी हां, पिछले 30 सालों के मौसम विश्लेषण के बाद Rajasthan में मानसून के आने और लौटने की तिथियाँ बदल ही गई है। इस साल प्रदेश में मानसून 13 दिन की देरी से प्रवेश करेगा तो वहीं 8 दिन की देरी से विदा भी होगा। मानसून के झालावाड़ से अब 15 जून की बजाय 28 जून को प्रवेश करने की बात कही गई। इसके साथ ही राजधानी Jaipur में इस बार चार दिन की देरी से मानसून प्रवेश करेगा और आठ दिन ज्यादा इसके यहाँ पर रहने का अनुमान है। राष्ट्रीय मौसम विभाग ने जलवायु आंकड़ों के विश्लेषण के बाद पूरे देश में मानसून की सामान्य तिथियों में बदलाव किया है। देश के सभी शहरों में मानसून से जुड़ी तिथियाँ 1901 से 1940 के मौसम संबंधी आंकड़ों के अंतर के चलते अब 1961 से 2019 के आंकड़ों के आधार पर मानसून के आगमन और साथ ही में 1971 से 2019 तक के आंकड़ों के आधार पर मानसून की विदाई की तिथियाँ अब तय की गई है। इस नए कैलेंडर में 150 शहरों के मानसून कैलेंडर में से चौसठ शहरों की मानसून की तिथियों में भी बदलाव किए गए हैं।
साल के आंकड़ों के विश्लेषण के बाद आखिरकार इस बार मानसून के आने और जाने की तारीख में परिवर्तन हो गया है। जी हाँ, एक जून से उठने वाला मानसून इस बार केरल में पाँच जून को प्रवेश करेगा। यदि बात Rajasthan की करी जाए तो Rajasthan में तेरह दिन की देरी के साथ करीब 28 जून को Rajasthan में झालावाड़ से मानसून प्रवेश करेगा। इसके साथ ही आठ दिन देरी के साथ Rajasthan से वापस जाएगा। और साथ ही साथ अगर राज, राजधानी Jaipur की बात करी जाए तो राजधानी Jaipur में करीब चार दिन की देरी से मानसून प्रवेश करेगा और आठ दिन की देरी से वापस जाएगा। यह सभी आंकड़े 1961 से लेकर 2019 तक और लौटने के आंकड़े 1971 से लेकर 2019 तक के आंकड़ों पर विश्लेषण के बाद इस तिथि का फैसला किया गया है। मैं कैमरा पर्सन रामकिशन सैनी के साथ Rishabh Pandey, A1TV news, Jaipur.